नमस्कार दोस्तों, एक विद्यार्थी ने एक प्रश्न किया है कि मैम व्यंजन के नीचे क ख ग के नीचे जो Halant लगा रहता है इसका क्या मतलब है। इन्होंने यहाँ पर लिखा है कि जिस तरह से हम लिखते हैं क ख ग, इसके नीचे जो ये Halant है इसका क्या मतलब होता है और इसको हम क्यों लगाते हैं और ये कब लगाया जाता है। यानी विद्यार्थी ने क्वेश्चन किया है कि ये इसको हमें क्यों लगाना है, इसका मतलब क्या होता है, इसे अच्छी तरह से समझाइए। चलिए, यही क्वेश्चन आप में से भी बहुत सारे लोगों का होगा कि आखिर किसी भी वर्ण के नीचे जो Halant लगा होता है इसका रियल मतलब क्या होता है या ये क्यों लगाया जाता है। तो यहाँ पर मैं आज आप लोगों को वही डिटेल समझाती हूँ। तो इसके लिए आपको समझना होगा, यानी ये जो Halant है इसकी कहानी समझने के लिए आपको इसकी जड़ पे जाना होगा कि ये जो जिस वर्ण के नीचे ये Halant लगे हुए हैं एक्चुअल में वो वर्ण क्या है, उसकी परिभाषा क्या है, यानी उसकी प्रकृति क्या है, उसका नेचर क्या है, ये सारी चीज़ें जानना होगा। ये जानना होगा कि ये जो हमारे वर्ण हैं ये कैसे हैं, मतलब हम इनकी किस प्रकार से व्याख्या करते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कि अगर हम इन वर्ण की बात करते हैं, यानी जैसे हमने कहा क ख ग के नीचे बिंदी लगी, ये Halant लगा हुआ है, तो इसका क्या मतलब है। हम बात करते हैं ये हैं क्या, ये है वर्ण। हम जब वर्णमाला की बात करते हैं और वर्णमाला के अंदर हम जब वर्ण का ज्ञान पढ़ते करते हैं तो वहां पर हमें पता चलता है कि वर्णमाला के अंदर सबसे पहले, या हम कहें कि किसी भाषा की इकाई जो होती है वो सबसे छोटी इकाई जो होती है वो वर्ण होती है। तो ये वर्ण हमारे सामने आता है। अब हमारी हिंदी भाषा में जो वर्ण हैं वो दो प्रकार के हैं, ये आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको ये समझना है कि आखिर ये जो वर्ण है, अब मैं आपको आज जो मैं आपको क्लास दूंगी वो एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछा जाता है इसको फोकस न करके आपको ये क्लास दूंगी कि आप रियल किसी भाषा को अगर लिखना पढ़ना जानना चाहते हैं तो आप उसे कैसे जानें, ठीक है, उसकी जड़ पर हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो हमारे वर्ण हैं वो दो प्रकार के हैं, स्वर और व्यंजन। हमने इन दोनों के बारे में जाना है, आप जानते ही हैं। तो हम इसके बारे में, यानी जो ये हमारा क ख लिखा है इसको हटा के पहले हम इसी पे बात करते हैं कि जो हमारे वर्ण हैं वो दो प्रकार के हैं, स्वर और व्यंजन। तो हमें ये जानना होगा कि आखिर इनको दो प्रकार में हमने बांटा क्यों, वो क्या रीजन है, किस कारण से हमने इनको बांटा है, तो यहाँ पर ये समझेंगे। तो अगर हम इनकी परिभाषा को ध्यान में रखते हुए देखते हैं तो हमें इनमें अंतर समझ में आता है कि जो स्वर है ये वे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है। और अगर हम व्यंजन वर्ण की बात करते हैं तो इनका उच्चारण स्वर की सहायता से होता है। ये हम परिभाषा में पढ़ते हैं, तो आपको ये बात पता होगी, आपने इन परिभाषाओं को रटा भी होगा। तो देखो, सिर्फ रटिए मत, उनको समझने की भी कोशिश करिए, तो आपको ये यहीं पर पता चलेगा कि आखिर ये Halant क्यों लगाया जाता है, इस Halant का मतलब क्या होता है। तो हमें यहाँ पर दो वर्ण के बारे में पता चला, एक स्वर और एक व्यंजन। स्वर ने कहा कि मेरे अंदर वे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, और व्यंजन ने कहा कि मेरे अंदर वे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण अपने आप नहीं होता। ये किसकी सहायता से बोले जाते हैं? स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। अब यहीं पे आपके जो क्वेश्चन का जो आंसर है वो यहीं पे छिपा हुआ है, व्यंजन की इस परिभाषा के अंदर ही। चलिए समझते हैं। जैसे हम बात करते हैं, हमने कहा कि स्वर हमारा क्या हो गया, ए हमारा स्वर हो गया, आ, ई, ई। अब ये जो हमारे स्वर हैं, यानी टोटल अगर हम कुल स्वर की बात करें तो संख्या तेरह है, लेकिन अगर हम सिर्फ बात करते हैं कि स्वर की संख्या कितनी है या हिंदी भाषा में स्वर की संख्या कितनी है, तो हम ग्यारह रखते हैं। अब ये ग्यारह और तेरह में अंतर क्या है, ये सारी चीज़ें तो मैंने आप लोगों को जब मैं पूरा डिटेल में वर्णमाला पढ़ाती हूँ वहाँ पे ये सारी चीज़ें बताई हैं कि कब ग्यारह लिखेंगे, कब तेरह लिखेंगे, या कई बार संख्या दस भी लिखनी होती है, तो ये सारी चीज़ें कब आती हैं। तो ये तो आपको जब पूरी क्लास आप पढ़ते हैं, हिंदी भाषा को अगर सीखते हैं, तो जो मेरा कंप्लीट बैच है, जिसे आप मेरे एप्लीकेशन या मेरे ऐप Nidhi Academy आप प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं मेरे ऐप को, वहाँ पर आपको पूरी क्लासेस मिल जाएंगी। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि ये जो हमारे स्वर है, यानी अगर हम बात करें यहाँ जो हमारे स्वर हैं जिनका उच्चारण हमने स्वतंत्र रूप से किया, तो इस तरह के ये स्वर होते हैं। मान लो हम लिखते हैं जैसे उ और उ, जैसे मान लो स्वर आता है हमारा री, बात करते हैं ए आय की, ओ आउ की, तो ये तो हमारे क्या हो जाते हैं, ग्यारह स्वर हमारे इसके अंदर आ जाते हैं, ए आ ई ई उ ऊ री ए आई ओ औ, ठीक है। उसके बाद हमारे दो जो वर्ण हैं अंग और अह, इनको भी अगर हम मिला देते हैं तो ये इनकी संख्या टोटल क्या हो जाती है, इनकी टोटल संख्या हो जाती है तेरह, ठीक। लेकिन अभी हम यहाँ पर ये बात नहीं करेंगे कि तेरह और ग्यारह वाली बात हम नहीं कर रहे कि कहाँ ग्यारह है कहाँ तेरह है। हमने मान लिया कि यहाँ पर कुल जो स्वर हैं हमारे ये आ गए। इनकी मात्राओं का भी आपको ज्ञान होगा कि इनकी मात्राएं क्या-क्या होती हैं। तो अब मैं यहाँ पर अभी पहले आप लोगों के लिए यानी समझाने के लिए क्योंकि ये तो स्वर अपने आप में ही दो दिन की क्लास होती है, तो यहाँ समझाने के लिए बस इन दो वर्णों की मात्राओं की बात करती हूँ। हम पहले बात करते हैं अ, तो अ की कोई मात्रा नहीं होती, ध्यान रखिएगा, और जो ये आ है इसकी मात्रा ये खड़ी पाई होती है। हमें इस तरह से पता चल गया। इसी तरह से बाकी हमारे स्वर जो हैं वो अपनी एक मात्रा रखते हैं। अब आपका एक सवाल ये भी उठ सकता है, ये मात्रा क्या होता है, तो इस बात को आप समझिएगा। ये बात भी यानी इस क्वेश्चन का आंसर भी आपका किसमें होगा, जब हम इस व्यंजन को अच्छी तरह से समझ लेंगे तभी इसका आंसर भी मिलेगा। तो हम आते हैं, हम बात करते हैं अब इस व्यंजन की। तो व्यंजन के अंदर जैसे हमने लिखा क, ख, ग, ठीक है, इस तरह से आते हैं। इनकी संख्या भी हमारी 39 होती है। कुछ लोग 33 बताते हैं, कुछ लोग और और बताते हैं। तो संख्या का, संख्या के ऊपर जो बात करते हैं हम वो अपनी पढ़ने वाली क्लास में करते हैं, जिस समय करते हैं। अभी हम यहाँ पर Halant के लिए पढ़ रहे हैं, Halant को समझने के लिए। तो हमने यहाँ पे लिखा, आपके दिमाग में आ गया होगा कि हाँ लिखा क्यों, हम बिना Halant के भी तो इसको लिख सकते थे। तो हाँ हम बिल्कुल लिख सकते थे, लेकिन अब समझिए क्यों लिखा। जब हमने इसकी परिभाषा यहाँ पे पढ़ी थी तो व्यंजन की परिभाषा थी कि ये स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, यानी इनका उच्चारण करने के लिए हमें स्वर की आवश्यकता होती है। यदि अगर हम कहें कि इनके अंदर से स्वर बाहर निकाल दिया जाए तब ये कैसे दिखेंगे। बात करें जब हम हमने क को इस तरह से लिखा तो अब इसमें कोई Halant नहीं लगाया, तो आप क्या कहेंगे कि क्या ये एक वर्ण है, क्या ये एक व्यंजन है? तो ध्यान रखिएगा, जब ये बिना Halant के होता है तब एक ये वर्ण नहीं है और ना ही ये व्यंजन है। तो फिर ये क्या है? तो ये एक अक्षर है। कैसे अक्षर है? इसके अंदर सबसे पहला व्यंजन है क और इसके अंदर स्वर है अ। मैंने अभी आपको बताया कि इस अ की कोई मात्रा नहीं होती और ये अ जब किसी व्यंजन के साथ जुड़ता है तो उस व्यंजन का Halant हटा देता है और वो जो वर्ण है वो बिल्कुल जैसा बनाया जाता है वैसे ही दिखाई देता है। यानी जब किसी व्यंजन के नीचे Halant नहीं लगा होगा तो हम ये मानकर चलते हैं कि उस वर्ण यानी उस व्यंजन के साथ कौन सा स्वर शामिल है, तो अ स्वर शामिल है। ठीक है, तो जब हम किसी व्यंजन के नीचे Halant नहीं लगाते हैं तब ऐसी कंडीशन में उस व्यंजन के अंदर दो वर्ण होते हैं, यानी हम उसको उस समय व्यंजन भी नहीं कह सकते क्योंकि दो हैं। कैसे नहीं कह सकते? क्योंकि व्यंजन तो क हो गया और अ क्या हो गया, स्वर, और क और स्वर दोनों मिलकर व्यंजन नहीं कहलाते हैं। व्यंजन तो क्या है, अपने आप में वो है जो स्वर की सहायता से बोला जाता है। ठीक, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि स्वर अलग है और व्यंजन अलग है।
आप कहें कि मैम इसको हम फिर क्या बोल सकते हैं, तो आप इसको ना बोल कह सकते हो, आप ये कह सकते हो व्यंजन वर्ण कह सकते हो उसको, या व्यंजन अक्षर कह सकते हो अगर आपको बोलना है, यानी वो जो शब्द है वो आपको साथ में लगाना पड़ेगा। केवल और केवल आप इस क को व्यंजन नहीं कह सकते। जब आप इसको व्यंजन कहते हैं तो आपको ये Halant लगाना ही पड़ता है किसी भी वर्ण के नीचे, यानी जब कोई भी व्यंजन आपका आता है और जब केवल और केवल आप व्यंजन वर्ण लिख रहे होते हैं तो आपको Halant लगाना होता है। रीज़न उसका ये होता है क्योंकि हमें उसके अंदर से स्वर को बाहर खींचकर निकालना पड़ता है। हम स्वर को उसके बाहर क्यों खींचकर निकालते हैं? क्योंकि हमें दिखाना है कि वो केवल और केवल व्यंजन है। आप कहेंगे मैडम आपने जो कुछ भी अभी तक बताया वो मेरी समझ में नहीं आया, आप कहना क्या चाहती हैं? तो देखो, ये तो मैंने बताया आपको आंसर बताने के लिए चीज बताया रीजन। अब ये तब तक समझ में नहीं आएगा जब तक आप उसकी परिभाषा को सही ढंग से अपने जीवन में प्रैक्टिकल नहीं करोगे। तो आपको इन वर्णों की, यानी जो यहाँ पे वर्ण दिए हैं, इनकी परिभाषा को अपने जीवन में प्रैक्टिकल करना है। अब प्रैक्टिकल कैसे करोगे वो देखो। आपको यहाँ पर प्रैक्टिकल ये करना है कि कोई भी आपका जैसे वर्ण दिया है यहाँ पर, सबसे पहले हम बात करते हैं स्वर की। जब हमने कहा कि स्वर अपने आप यानी स्वतंत्र उच्चारित होते हैं, तो जरा इनका उच्चारण करके देखो। हमने इसका उच्चारण किया अ, ये आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। ये इनका उच्चारण जब हमने किया, हमें हमारे अंदर सिर्फ उसी वर्ण का साउंड आया, यानी हमारे मुंह से केवल और केवल इसी वर्ण का साउंड निकला, इसी की ध्वनि निकली, और कोई ध्वनि हमारे मुख से बाहर नहीं निकली थी। ठीक है, तो ये कहता, ये कहलाता है, ये स्थिति कहलाती है कि स्वतंत्र रूप से उच्चारण होना। जब हमने इनका उच्चारण किया तो इनका अपना स्वतंत्र एक ही, एक ही ध्वनि हमें सुनाई दी, कोई दूसरी ध्वनि या मिक्स ध्वनि उसके अंदर सुनाई नहीं दी। इसी बात को कहते हैं स्वतंत्र रूप से उच्चारण। तो हमारे जो ये हमने अभी ग्यारह तक जो पढ़े, इनका स्वतंत्र रूप से उच्चारण था। ठीक है, मैं ग्यारह तक की बात कर रही हूँ, इनकी नहीं। ठीक, इनको मैं अभी हटा देती हूँ। ये तेरह जो है, हम इन तेरह को बाद में बात करेंगे, इसका इससे कोई लेना देना नहीं है अभी। अभी हम सिर्फ ग्यारह स्वर की बात कर रहे हैं। तो ग्यारह स्वर जो है हमारे, इनका जो उच्चारण है वो बिल्कुल स्वतंत्र रूप से हुआ। ठीक है, अब बात करते हैं हम व्यंजन की। व्यंजन की परिभाषा ने हमसे कहा कि व्यंजन स्वर की सहायता से उच्चारित होते हैं।
अब मैं आपसे कहती हूँ कि ये बताइए जो तीन यहाँ पर व्यंजन लिखे हैं इनका उच्चारण आप कैसे करेंगे। मेरे साथ बोल के देखिए। जैसे मैं यहाँ पर उच्चारण करती हूँ, कहती हूँ क ख ग। आप भी उच्चारण करिए क ख ग। अब आप ये देखिए, जब आपने बोला क तो आपके मुख में क के साथ अ की ध्वनि भी निकली। अब आप कहेंगे वो तो ख के साथ भी आ रही है, वो तो ग के साथ भी आ रही है, आ रही है ना। तो यही है जो स्वर की सहायता से बोली जा रही है। अब मैं आपसे कहती हूँ, आपको अभी प्रैक्टिकल करना है इसको समझने के लिए। आपको प्रैक्टिकल ये करना है कि जब आप इस क का उच्चारण कर रहे हैं तो ये जो अ अ बाद में ये जो क वर्ण बोलते ही जो अ की ध्वनि साथ में आ रही है इसके, आपको उस ध्वनि का उच्चारण नहीं करना, बिल्कुल नहीं करना है। तो आप इसको झटके से बोलेंगे फिर के या क, कई या कुछ इस तरह की चीजें आप प्रयास करते हैं। लेकिन ध्यान रखिए, आपको पता है जब आप क के तुरंत बाद उस अ की ध्वनि को रोक देते हैं तो आप क का उच्चारण नहीं कर पाते। अब अगर मैं आपसे कहूं कि चलिए अ को छोड़िए, इस क के साथ आप ई, ये जो ई है इसकी मात्रा, या तो ये मात्रा ले लें या फिर ये मात्रा ले लें, इसकी मात्रा के साथ इसका उच्चारण करके देखिए तो आप उसका उच्चारण कर सकते हैं, या तो की या तो की। ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं ई छोड़िए, ऊ की मात्रा लीजिए, ऊ के साथ उच्चारण करिए, तो आप या तो कु या तो कु, इस तरह से उच्चारण कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर एक बात समझ में आई। अभी तो हमने सिर्फ क वर्ण लिया, आप ये प्रैक्टिकल सारे व्यंजनों के साथ करके देखिए, क्या ये सारे व्यंजन बिना स्वर की सहायता से उच्चारित हो पाते हैं? तो नहीं उच्चारित हो पाते। तो आपको यहाँ पर ये बात समझ में आ जाती है कि ये सारे जो व्यंजन हैं ये स्वर की सहायता से ही उच्चारित होते हैं। तो हमारी जो व्यंजन की परिभाषा है ये बिल्कुल सही है। अब आपको यहाँ ये बात समझनी है कि जब हमने उच्चारण के लिए इसको ऐसे लिखा तो इस वर्ण के अंदर दो वर्ण हैं, एक व्यंजन है और एक स्वर है। इस वर्ण के अंदर ये है व्यंजन और ये है स्वर। अब हमने इसको ये जो निशान बनाया है ये एक प्रकार का चिन्ह है, इसको हम क्या कहेंगे, Halant का चिन्ह। और ये जिस भी वर्ण के नीचे लगाया जाता है उसका मतलब ये लिया जाता है कि अब ये वर्ण बिना स्वर के है। ठीक है, क्या मतलब होता है? जब भी हम किसी वर्ण के नीचे हलंत का चिन्ह लगाते हैं तो उस वर्ण के लिए ये मतलब निकाला जाता है कि अब इस वर्ण के अंदर स्वर शामिल नहीं है, कोई सा भी स्वर शामिल नहीं है। इवन जो अ है जिसकी मात्रा भी हमें नहीं दिखाई देती वो भी शामिल नहीं है। अब जब स्वर इसके साथ शामिल नहीं है तो ये कैसा है? आधा है, अधूरा है, मतलब पूरा तो है ही नहीं, बोला ही नहीं जाएगा तो पूरा नहीं है, तो हम क्या बोलते हैं इसको? ये क्या है? आधा है, अधूरा है। तो इस तरह के वर्ण को फिर हम कह देते हैं कि ये आधा व्यंजन या आधा वर्ण, हम इस तरीके से उसे बोल देते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि हलंत किसी भी व्यंजन के नीचे हम हलंत इसलिए लगाते हैं ताकि हम उस व्यंजन का वास्तविक रूप, व्यंजन का वास्तविक रूप, व्यंजन का वास्तविक रूप क्या होता है? जिसमें स्वर शामिल नहीं हो। या तो हम हलंत किस लिए लगाते हैं? व्यंजन का वास्तविक रूप रखने के लिए, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि जब व्यंजन आधा हो, या फिर हम कह सकते हैं कि हलंत हम तब लगाते हैं जब वर्ण आधा हो या वर्ण के अंदर स्वर शामिल ना हो, तो हम हलंत का प्रयोग इसलिए करते हैं। और जब हम व्यंजन को पढ़ते हैं तो पढ़ते समय जब हमारे 39 टोटल जितने भी वर्ण हैं, जब हम इन व्यंजनों को लिखते हैं तो इन सभी व्यंजनों के नीचे हम हलंत इसलिए लगाते हैं क्योंकि हम व्यंजन पढ़ रहे हैं। अब आप में से बहुत सारे विद्यार्थी ये क्वेश्चन करते हैं कि मैडम जब हमने इनके नीचे हलंत लगा ही दिया तो उच्चारण तो इनका संभव ही नहीं है, तो हम इनको बोले कैसे? तो देखो, वो अब आपको समझना होगा एक मौखिक भाषा और एक लिखित भाषा। तो मौखिक तो हम ये जानते हैं कि हम इनका उच्चारण बिना स्वर के नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम अपनी लिखित भाषा के अंदर इसका नीचे हलंत अगर नहीं लगाएंगे तो ये क्या होगा, व्याकरणगत एक त्रुटि हो जाएगी, यानी व्याकरण रूप से इसके अंदर एक कमी आ जाएगी। तो हम इस कारण से पढ़ते समय जब हमारी किताबें होती हैं, हमारी जो नोटबुक होती है, उसमें जब हम व्यंजन के बारे में पूरी डिटेल पढ़ रहे होते हैं तो ऐसी कंडीशन में हम इन वर्णों के नीचे ये हलंत लगाकर ही बनाते हैं। अब इसके साथ आपको एक चीज़ और बताती हूँ, जैसे हम कई बार, यानी हलंत क्या दिखाता है, हलंत हमेशा चाहे किसी भी अवस्था में हो, हलंत हमेशा हमको क्या दिखाता है, ये दिखाता है कि वो जिस भी वर्ण के नीचे लगा है वही वर्ण आधा है, अर्थात उस वर्ण के अंदर कोई स्वर शामिल नहीं है।
ये जो हमारे स्वर हैं, अब आप एक मैंने आप लोगों को प्रश्न दिया था पहले कि आप ये कहेंगे कि मैडम हम स्वरों को मात्रा में क्यों परिवर्तित करते हैं, जब इनका वास्तविक रूप है तो हम इनको मात्राओं में क्यों लिखते हैं। तो उसके लिए भी आप समझिए कि हमारे जो भी हमारे व्यंजन हैं वो बिना स्वर की सहायता से नहीं बोले जाते। तो अब जरा सा आप सोचिए थोड़ा सा कि सपोज करो हमने ये क लिखा, हमें क्या लिखना है, हम एक शब्द ले रहे हैं, जैसे मान लो हमको लिखना है मोहन, ठीक है। तो हमने जब आप लोगों ने जो सीखा है ना वो ये लिखा है, आप ये सीखे हुए हैं कि मोहन अगर मैं आपसे बोलूं तो आप इस तरह से लिख देंगे। अगर मैं आपसे कहूं कि इसके अंदर जो स्वर हैं उनको भी आप बाहर निकाल के दीजिए, तो आप कैसे इनको बाहर निकालेंगे, यानी इसका वर्ण विच्छेद कैसे करेंगे। आप देखेंगे पहले इसके अंदर व्यंजन क्या है, ये है, ये व्यंजन है, आपको Halant देना पड़ेगा इसके नीचे। क्यों? क्योंकि आप इसका व्यंजन रूप लिख रहे हैं। इस पे मात्रा कौन सी लगी हुई है, ये, तो आप इसी को आ, आपको पता है इसका वास्तविक रूप क्या है, ये है इसका वास्तविक रूप। फिर उसके बाद आप अगला व्यंजन लिखेंगे, अगला व्यंजन क्या है, ह। तो अब ऐसे लिख दिया तो इसके अंदर तो स्वर है ही, हमें पता है कौन सा स्वर है, अस्वर है, तो हम पहले इसके नीचे Halant लगाते हैं। Halant जैसे ही लगाया तो स्वर इसके बाहर निकल गया। अब जब इसका स्वर बाहर निकल गया तो हमने इसके साथ उसका स्वर रखा कि ह का उच्चारण यहाँ कौन करवा रहा है, अ करवा रहा है। फिर हम अगले व्यंजन के पास जाते हैं, ये व्यंजन भी सेम हम Halant लगाएंगे और इसका स्वर भी, क्योंकि हमें पता है इसके ऊपर कोई मात्रा नहीं दिख रही, तो जिसके ऊपर कोई मात्रा नहीं दिखती उसका स्वर हमेशा क्या होता है, अ होता है। अब जब आप बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ आपको पता चलता है कि ये जो ओ है ये म का उच्चारण यानी म को मदद कर रहा है उच्चारण देने में। ये जो अ है ये ह की मदद कर रहा है उच्चारण देने में, और ये जो अ है ये न की मदद कर रहा है उच्चारण देने में। अगर हम इसको ऐसे लिखते तो ये इतना लंबा हो जाता ना हमारा शब्द। तब हमारी विद्वानों ने कहा कि जैसे ये वर्ण है, हमने इसको एक मात्रा दे दी ये, और जो ये अ है अब नीचे हमें Halant लगाना पड़ता है आधा दिखाने के लिए। तो विद्वानों ने कहा कि सबसे पहले जो अ है उसको हम कोई मात्रा ही नहीं देते, इसको कोई मात्रा ही नहीं देते, तो पहचान कैसे करेंगे किसी वर्ण में। तो उन्होंने कहा कि वर्ण के नीचे का जो यानी व्यंजन के नीचे का जो Halant है वो हट जाएगा। तो इसके नीचे हमने Halant हटा दिया, पता चल गया इसमें अ शामिल हो गया। इसके नीचे का Halant हटा दिया, पता चल गया कि इसमें अ शामिल हो गया। और यहाँ पर ये म आया था तो इसके साथ ये मात्रा जोड़ दी, इसको इस तरह से बना दिया और फिर हमने इसको एक साथ पास पास करके लिख दिया और हमारे एक शब्द का निर्माण हो गया।
वर्ण से हमने वर्णों को आपस में मिलाया और वर्णों को आपस में मिलाकर हमने क्या किया, एक शब्द का निर्माण कर दिया। तो यहाँ पर हमें ये बात सीखनी है, समझनी है, ठीक है। इसके साथ ही साथ एक और विद्यार्थी के दिमाग में एक जिज्ञासा रहती है कि ये वर्ण, ये भी क्वेश्चन पूछा था YouTube पे किसी विद्यार्थी ने कि वर्ण, अक्षर और ये स्वर और व्यंजन, इनमें हम अंतर कैसे करेंगे। तो देखो आपको कैसे समझना है, जो वर्ण है किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, यानी हम इसके और टुकड़े नहीं कर सकते। लेकिन दो या दो से अधिक वर्ण अगर मिल जाएं और उनका कोई सार्थक अर्थ न निकलता हो तो वे हमारा कहलाता है अक्षर, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, अक्षर। और फिर यही वर्ण जब तक ये कब कहलाता है, जब इसके अंदर कोई सार्थक अर्थ ना हो। अब सार्थक अर्थ का मतलब क्या होता है, यानी उससे कोई फोटो ना बनता हो हमारे दिमाग में, उसी को कहते हैं। मतलब सार्थक अर्थ है जिसके पीछे किसी वस्तु, किसी भावना, किसी चीज का होना बोध ना होता हो, उसी को। अगर आपको इन वर्णों के समूह से कोई सार्थक अर्थ दिख जाए तो वही क्या क्या बन जाता है, शब्द बन जाता है। हम इसको क्या कहेंगे कि सार्थक अर्थ। इसमें क्या होना चाहिए, सार्थक अर्थ। अब जैसे आप समझ लीजिए थोड़ा, मान लो हमने ये वर्ण यहाँ पे लिया, हमारे पास वर्ण क्या है, एक क वर्ण है और एक अ वर्ण है। ये दोनों अलग है, सिंगल है, ये सिंगल है। ये क्या है, ये स्वर है, ये क्या है, ये व्यंजन है। हम इसको या तो व्यंजन कह सकते हैं या तो वर्ण कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, या तो हम इसको व्यंजन कहें या तो वर्ण कहें। और ये जो अ है हम इसको व्यंजन कह सकते हैं या हम इसे स्वर कह सकते हैं, ठीक है। अब बात करें, अगर हम इसको मिला दें, यहाँ ऐसे लिख दें, अब ये अपने आप में ना तो ये स्वर है ना तो ये व्यंजन है, ये बात ध्यान रखिएगा। जब भी कभी इस तरह से लिखा है ना, ना तो ये स्वर है ना तो ये व्यंजन है, हम इसको क्या कह सकते हैं, बस पहचान के लिए वर्ण बोल सकते हैं, लेकिन ये हमारा क्या है, रियल, ये है अक्षर, क्योंकि अक्षर कम से कम दो वर्णों का समूह होता है। और इसमें दो वर्ण कौन से हैं आपको पता है, एक व्यंजन है और एक स्वर है। देखो बिल्कुल सिंपल सी चीज है। आपको किताबें क्या बताती हैं, ऐसा नहीं है कि हमारे दादा से कोई गलती नहीं हो सकती या ऐसा नहीं है कि हमारे पिताजी से कोई गलती नहीं हो सकती। यदि कहीं कोई गलती हमारे दादा या हमारे पिताजी से हुई है तो हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम उस गलती को सुधार कर सही चीज को लाएं।
अगर सपोज करो हमारे दादा ने मकान बनाया है और मकान बनाते समय उसमें कहीं सुराख रह गया, तो क्या आपके पिताजी या आप का ये मतलब बनेगा कि उस सुराख को झेलते रहेंगे और वो हर बरसात में बूंद बन के वहां से बूंद आके आपको परेशान करता रहेगा? आप उस मकान की मरम्मत करवाते हैं और कहते हैं कि ये सुराख यहाँ नहीं होना चाहिए था, गलती से छुड़वा दिया दादा ने, अब हम इसको सही करेंगे, हम उसको पटवा के सही कर देते हैं। तो वैसे ही आपको अपनी भाषा के अंदर रखना है। हमारी भाषा जो दिन पर दिन बदलती जा रही है, दिन पर दिन जो परिवर्तित होती जा रही है, या कहें कि हमारी युवा पीढ़ी हमारी भाषा से जो इतनी दूर होती जा रही है, इसका रीज़न समझिए अच्छी तरह से। इसका रीज़न ये है कि हमारी भाषा को इतना उलझा दिया है हमारे विद्वानों ने कि हमारे अपने ही लोग उस भाषा को पढ़ने से डरने लगे हैं। चलिए यहाँ पर आते हैं। मैं आप लोगों को बता रही थी कि वर्ण जो है हमारे, वो एक क्या है, भाषा की एक इकाई जो वर्णमाला के अंदर शामिल हैं उन्हें हम कहते हैं। और वर्ण हमारे दो प्रकार के हैं, स्वर व्यंजन है एक, जो ये व्यंजन जिसे हम Halant के साथ, और एक हो गया ये स्वर। जब हम इन दोनों को जोड़ देते हैं, यहाँ Halant हट गया, तो ये जो हमारा वर्ण है, हम इसको अब वर्ण कह सकते हैं, पर ये भी सही नहीं है। इसको हम क्या कहें, इसको हम अक्षर ही कहें, ठीक है। अगर हम इसको वर्ण कहना चाहते हैं तो हम इसे व्यंजन वर्ण कहकर संबोधित कर सकते हैं सम, समझने और समझाने के लिए। इसके बाद बात करते हैं सार्थक शब्द की। तो जैसे मान लो हमने लिखा मन, तो मन शब्द अपने आप में क्या है, एक सार्थक है। ये कितने वर्णों से मिलकर बना है, चार वर्णों से मिलकर बना है। देखने में आपको कितने लग रहे हैं, दो वर्ण लग रहे हैं, लेकिन दो स्वर इसके अंदर भी शामिल हैं। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जैसे अक्षर हमारा वो होता है जिसका कोई सार्थक अर्थ ना हो। चलिए, तो ये आप लोगों को समझ में आया होगा। मैंने आप लोगों को कहा था, पहले जो क्वेश्चन पूछा था ये मैंने आपको डिटेल बता दी थी कि कैसे हमारे जो व्यंजन हैं उनको स्वर की आवश्यकता होती है उच्चारण के लिए। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। जिन विद्यार्थियों को और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है या भाषा में थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम होती है या समझने में प्रॉब्लम होती है, तो मैं आप लोगों को यही सलाह दूंगी कि छोटी-छोटी चीज़ों को, अलग-अलग चीज़ों को या अलग-अलग क्वेश्चंस को पूछने से कहीं ज़्यादा अच्छा है कि आप पूरी भाषा को एक बार एक सिरे से अंत तक पढ़ लें, तो उससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। इसके लिए आप मेरे ऐप जो प्ले स्टोर पर जाकर NIDHI ACADEMY ऐप डाउनलोड करके आप वहां से वो बैच परचेज कर सकते हैं।
अगर आपको लगता है कि हमें नहीं समझ में आया या कहाँ से करें, आ, कोई भी जिज्ञासा आपके मन में होती है तो जो स्क्रीन पे आपको नंबर दिया हुआ है उस नंबर पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही करते हैं, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में अगले नए टॉपिक के साथ।